गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, हमने फाइव ई पढ़ा, अब हम फाइव एफ पढ़ेंगे, subtracting ones from two digit numbers. यहाँ आप देखिए find fifty six minus two, take away two, two ones. यहाँ पे हम फिफ्टी सिक्स लिखेंगे और यहाँ हम फिफ्टी प्लस सिक्स को अलग करेंगे, सिक्स में से टू जाएगा फोर, फिफ्टी एटिटीज उतर जाएगा यानी फिफ्टी फोर। टेंस वंस का कॉल्यूम बना के हम इसको ऐसे बना सकते हैं। एक्सरसाइज एफ यही आपको बता रहा है सब्ट्रैक्ट में कि सिक्स से टू जाएगा तो कितना होगा, फोर, और फोर एटिटीज यहाँ आ जाएगा। उसी तरह नाइन से सिक्स जाएगा तो क्या आएगा, थ्री और सेवन एटिटीज हो गया, क्योंकि इसके नीचे कोई भी नंबर नहीं है। तो आप इसको इस तरह से बना लेंगे। देखिए, या तो आप इसे फिंगर पे काउंट करके बना सकते हैं या फिर इसे आप लाइन को खींच के सिक्स लाइन ड्रॉ करके टू लाइन कट करके भी बना सकते हैं। और फोर के नीचे कोई लाइन नहीं है या कोई डिजिट नहीं है तो आपने कोई लाइन नहीं खींचना है। अब आइए सब्ट्रैक्टिंग टेंस। यहाँ टेंस का ही हमको सब्ट्रैक्ट करना है। यहाँ आप देखिए फाइंड सेवेंटी माइनस फोर्टी। आपने यहाँ देखा कि यहाँ ये जो ब्लॉक्स है टेन टेन का ब्लॉक्स है, मैंने पहले भी आपको बताया था ये सेवेंटी है, ये one two three four five six seven है और इसमें जो ब्लॉक्स बने हैं सेवेंटी है। तो सेवेंटी में से फोर्टी अगर हम टेक अवे करेंगे तो कितना बचेगा, थर्टी। देख रहे हैं आप, seven minus four three tens यानी seventy minus forty is equal to thirty. उसी तरह फाइंड फिफ्टी माइनस ट्वेंटी, ये फिफ्टी का ब्लॉक्स बना है और इसमें से हम ट्वेंटी टेक अवे करेंगे यानी two take two tens take away करेंगे तो कितना बचेगा, five minus two tens is equal to three tens, fifty minus twenty is equal to thirty. तो आपने देखा कि ये कैसे बना है। ये क्लास वर्क है आपका पेज नंबर नाइन्टी वन और आपको नंबर वन में बनाना है eight tens minus three tens. अगर एट टेंस से थ्री टेंस माइनस होता है तो कितना टेंस बचता है, इसको आपको यहाँ लिखना है। उसी तरह नंबर टू में है सेवन टेंस में माइनस फोर टेंस होगा तो कितना बचेगा। आप इस मेथड को यूज कर सकते हैं या आप ये टेंस वंस के मेथड को यूज कर सकते हैं और इसे बना सकते हैं कि थर्टी टेंस में से वन टेंस जाएगा तो कितना बचेगा। उसी तरह फोर नंबर में नाइन टेंस में से फाइव टेंस जाएगा तो कितना टेंस बचेगा। इसी तरह फाइव में है फाइव टेंस में से माइनस फोर टेंस जाएगा तो कितना बचेगा। इसी तरह आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं और आपको यहाँ हेल्प के लिए दिया हुआ है। यहाँ एट्टी है minus thirty, seventy minus forty, thirty minus ten, ninety minus fifty और फिफ्टी माइनस फोर्टी। ये आपका इसी का यहाँ पे टेंस का वर्जन करके आपको दे दिया है। तो देखा बच्चों, ये कितना मज़ेदार है। आप इसको टेंस वंस के हिसाब से बना सकते हैं। तो यहाँ तो वंस का कोई ज़िक्र ही नहीं है, ओनली टेंस में ही आपको सब्ट्रैक्ट करना है। That's all.